हेलो स्टूडेंट वेलकम टू सी बीए सी फिजिक्स एक कोश्चन यंग्स डबल स्लिट अक्सपेरिमेंट वाई डी एसका 100% आता ही आता है तो यहां पर क्या हुआ है कि दो लाइट रे जिनका की एक बार फेस डिफरेंस लेमड़ा बाई 6 है और दूसरी बार लेमड़ा बा तो भी उस इंटेंसिटी का रेशो उच्छा हुआ है बचो जब आज डिफरेंस जीरो होता है तो मैक्सिमा होता है और जब 180 डिगरी होता है तो मिनिमा होता है तो उसके बीच में कहीं होता है तो कोई इंटेंसिटी ना मैक्सिमम ना मिनिमम कुछ इंटेंसिटी होती है इन phase difference के लिए पता लगाने के लिए हमारे पास formula है 2 pi by lambda into path difference, तो phase difference पता लगाएंगे 5 और 2 pi by lambda into first case में path difference कितना है, यानि कि 2 wave पहुंची है, एक point पर उनके बीच का path difference, तो phase difference पहली situation में आ गया, pi by 3, तो यहां मैंने थोड़ा सा solve करके रख रख है कि first case के अंदर intensity, i1 कहा देता हूं, मैं 2 a square 1 plus cos pi by 3, तो cos pi by 3, cos 60 हो गया, cos 60 होता है, root 1 by 2, sin 30 1 by 2, cos 60 1 by 2, 2 a square 1 plus 1 by 2, तो यहां पर cos 60 की value फिर दुबारा सोच लेते हैं, 1 by 2 ही होती है, यह आ गया, 2 a square into 3 by 2, इसको equation number 1 कहा दो, अभी दूसरी intensity पता लगाने है, i2, वो क्या होगी, 2 a square 1 plus cos, इस बार देखते हैं, 5 कितना होगा, second case में, 5 2, 2 pi by lambda, और path difference कितना है, lambda by 12, तो lambda से lambda गया, pi by 6 रहे, pi by 6, 30 degree होते हैं, तो यहाँ pi by 6, तो, pi by 6 पर cos की value हो जाती है, root 3 by 2, sin 60 पर जो 30, इसका उल्टा हो जाती है, sin 60 पर root 3 by 2 है, तो 2 a square, 1 plus root 3 by, तो, जब हम divide करेंगे, थोड़ा से इसको simplify करना है, simplify कर लेते हैं, 2 lc में 2 plus root 3 by 2, और equation number 2, दुनों को इंटेंसिटी रेशो पता लगाँने, i1 by i2 है, इंटेंसिटी रेशो ओफ इंटेंसिटी, तो, i1 by i2, तो 2 a square इंटेंसिटी रेशो इंटेंसिटी रेशो अपने 2 a square, 2 plus root 3 by 2, तो 2 a square से 2 a square गया, 2 से ये 2 गया, बच गया 3 by में 2 plus root 3 थोड़ा rationalization कर लेते हैं और answer को simplify करने के लिए 2 minus root 3 upon तो यह हो जाएगा 6 minus 3 root 3 upon 2 का square 4, 4 minus 3 1 हो जाएगा नीचे तो 1 ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं यह आगा 6 minus 3 इंटू 1.727 यह होते है हमारे root 3 की values root 3 की value 1.732 तो इसको जब value put करेंगे आपा जाएगा 1.7 रखलो थोड़ा सा हमारा आजाएगा answer 6.6 minus तो answer आजेगा बच्चो 0.81% मैं थोड़ा math calculate कर देता हूँ वाकि answer आपको भी कोशिश कर सकते हैं 1.73 इंटू 3,9 और 3,5.29 इन्नों साथ तो इन्नों 5.29 तो 6 में से 5.29 जाएगे तो कितना बच जाएगा 1 और 9 में से 2 गए 7 0.7% वह दिकत नहीं है तो intensity ratio आगया हमारा 0.71 या 71% कह सकते हो या 0.71 answer आगया बच्चो तो कोई खास मुश्किल नहीं थी problem बढ़ थोड़ी calculation थी thank you बच्चो